टीवी शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai को लेकर बड़ी खबर आई है। शो के मेकर्स ने सीरियल से दो लीड एक्टर्स को निकाल फेंका है। दोनों की शो से अचानक छुट्टी कर दी गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक शो के लीड एक्टर शहजादा धामी और Pratiksha Honmukhe को शो से बाहर निकाल दिया गया है। मेकर्स ने एक्टर पर गंभीर आरोप लगाए हैं। शूटिंग के दौरान अनप्रोफेशनल बिहेवियर दिखाए जाने के चलते मेकर्स ने सीरियल की लीड स्टार कास्ट को ही हटाने का फैसला कर लिया है। घर घर में अरमान पौदार नाम से मशहूर हो चुके शहजादा धामी को यूं अचानक हटाए जाना उनके फैंस के लिए काफ़ी शॉकिंग है। रिपोर्ट्स के मुताबिक शहजादा सेट पर नियमों को फॉलो करने से इनकार करते रहे हैं और लगातार नखरे दिखाते रहे हैं। बताया जा रहा है कि वो क्रू के साथ बदसलूकी करते थे और इस बारे में वार्निंग दिए जाने के बावजूद उनका यही रवैया चलता रहा। जहां तक रूही का किरदार निभाने वाली Pratiksha Honmukhe को हटाए जाने की बात है तो बताया जा रहा है कि वो किरदार के हिसाब से सूटेबल नहीं बैठ रही थी, इसलिए मेकर्स ने उनकी भी छुट्टी कर दी। Yeh Rishta Kya Kehlata Hai कि कर्ता धर्ता राजन शाही हमेशा नियम फॉलो करते रहे हैं, उनके लिए शो से बढ़कर कुछ नहीं होता। लेकिन जाहिर तौर पर अगर मेकर्स लीड कास्ट को हटाते हैं तो इसका असर टी आर पी पर जरूर पड़ेगा। मेकर्स के लिए इन दोनों को हटाकर नए एक्टर्स को लाना भी मुश्किल होगा। Yeh Rishta Kya Kehlata Hai का नया सीजन शुरुआत में कुछ खास कमाल नहीं कर पाया था। दर्शकों को ना तो ये किरदार और ना ही नई कहानी बांधने में कामयाब रही, लिहाजा टी आर पी शुरुआत में बुरी तरह गिरी, लेकिन फिर धीरे धीरे नए किरदारों से दर्शकों का जुड़ाव ऐसा बना कि ये शो फिर से टॉप फाइव में वापस आ गया। लेकिन अब ऐसे में अचानक दो एक्टर्स के निकाले जाने का फैसला शो पर बहुत भारी पड़ सकता है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bollywood Pe Charcha.